हेलो एवरीवन, आप सभी को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएँ। नवरात्रि शुरू हो गई और बहुत से घरों में bina lahsan pyaj के खाना बनाया जाता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमें समझ नहीं आ रहा होता कि bina lahsan pyaj के कौन सी सब्ज़ी अच्छी बनेगी। तो आज मैं आपके साथ ऐसी ही रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आलू की ये सब्ज़ी बहुत ही मज़ेदार है और बहुत ही चटपटी से, चटपटा सा इसका टेस्ट है, आप देख सकते हैं। और ये bina lahsan pyaj के बनी है। तो चलिए इसे देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने कुछ उबले हुए आलू ले लिए हैं। आलूओं को पीसेस में कट कर लेंगे। तो इसके पीसेस को बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं रखेंगे और बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं रखेंगे। बहुत छोटे रखेंगे तो सब्ज़ी बनाते समय आलू हमारे मैश हो जाएँगे और बड़े रखेंगे तो मसाले अच्छे से अंदर घुस नहीं पाएँगे। तो आलू हमारे कट चुके हैं। अब एक कढ़ाई मैंने ले ली है, उसमें दो चम्मच मैंने सरसों का तेल डाल लिया है। आप जो भी तेल खाते हैं उसे डाल सकते हैं। साथ ही एक चम्मच जीरा डाल लेंगे। जीरा को चटक जाने देंगे। जैसे ही जीरा चटक जाता है, मैं इसमें दो हरी मिर्च को काट करके डाल रही हूँ। इसके बाद कटे हुए आलूओं को डाल देंगे। आलूओं को डालने के बाद इसे हमें भूनना है। कम से कम तीन से चार मिनट इसे भून लेंगे या फिर जब तक ये हल्के हल्के से क्रिस्प ना हो जाए तब तक हम इन्हें भून लेंगे। तो आलूओं को भूनने देते हैं, बीच बीच में इसे चलाते हुए इसे भूनेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा भी चलाएँगे तो आलू हमारे मैश हो सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आलू हल्के हल्के से क्रिस्प होने शुरू हो गए हैं। तो बस आलूओं को हमें अभी इतना ही भूनना है। अब इसके बाद इसमें डाल देंगे टमाटर। तो मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को कट करके डाल दिया है। साथ ही इसमें कलर के लिए एक चम्मच हल्दी डाल देंगे। साथ ही कुछ मसाले भी डाल लेते हैं। तो एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच रेड चिली पाउडर। तो रेड चिली आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही हमने हरी मिर्च भी डाली तो उसका भी ध्यान रखते हुए डालें। साथ ही स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे ताकि हमारे टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ धीरे धीरे। और इन मसालों को डालने के बाद इसे तीन से चार मिनट और भूनते हुए पका लेंगे ताकि मसाले भी हमारे अच्छे से भून जाएँ और टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आलू हमारे अच्छे से भून जाते हैं। बहुत ही जल्दी से ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। अगर आलू उबले हुए हैं तो आप इसे पाँच से सात मिनट में इस रेसिपी को बनाकर तैयार कर सकते हैं। आलू हमारे भून चुके हैं तो यहीं पे इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया और एक चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और फिर से इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस हमारे आलू के गुटके बनकर तैयार हैं। bina lahsan pyaj के बहुत ही tasty सी सब्ज़ी ये बनकर तैयार होती है। इसे रोटी के साथ परोसिए या पराठे के साथ या दाल चावल के साथ खाइए, सभी के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो बस सब्ज़ी तैयार है, इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। तो है ना बहुत ही मज़ेदार सी और झटपट सी बनने वाली सब्ज़ी। और यकीन मानिए अगर आप इसे खाएँगे तो बिल्कुल आपको एहसास नहीं होगा कि इसमें लहसुन और प्याज नहीं डला है। बहुत ही बढ़िया सी सब्ज़ी है। तो इस सब्ज़ी को एक बार मेरी तरह से आप भी ज़रूर ट्राई करिए। और रेसिपी अगर पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और इसे अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो ज़रूर करिए।